Hello everyone, welcome to the channel current affairs by Ravi. और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी पिछले 10 महीने का करंट अफेयर, यानी कि January से लेके October 2023 का जो भी आपका इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है उसको हम डिस्कस करेंगे। ये एक मैराथन वीडियो होने वाली है जिसमें हम टोटल 250 क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को, जिसमें हम पूरा 10 महीने का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो। पहला प्रश्न है आपका कि नीति आयोग के नए सीईओ ये कौन बने हैं? तो देखिए, नीति आयोग के नए सीईओ ये बने हैं बीवीआर सुब्रमण्यम। तो ये ध्यान रखेंगे, नीति आयोग के नए सीईओ। फिर है आतंकी गुट हमास के खिलाफ ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स ये किस देश ने शुरू किया है? तो देखिए, अभी हाल ही में आपने देखा होगा इसराइल और हमास, गाज़ा, इन सब के बीच में काफ़ी जो है कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। तो उसमें अभी हमास ने जो है ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स ये किस देश के खिलाफ शुरू किया है? तो ये किया है इसराइल के खिलाफ। फिर अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 ये किसने जीता है? तो देखिए, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो नोबेल प्राइज़ है, यानी कि इकोनॉमिक्स में नोबेल प्राइज़, तो ये मिला है क्लॉडिया गोल्डिन, जो कि अमेरिका से है। तो ये ध्यान रखेंगे, अभी सिर्फ अनाउंसमेंट हुई है क्योंकि October में अनाउंसमेंट होती है, लेकिन अवार्ड ये मिलते हैं December में। तो ध्यान रखना, नोबेल प्राइज़ अर्थशास्त्र में ये मिला है क्लाडिया गोल्डिन को। सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है शिवशंकरी, और इन्हें सम्मानित किस बुक के लिए किया गया है? तो इनकी पुस्तक है जिसका नाम है सूर्यवंशम, इसी के लिए इन्हें सम्मानित किया गया है। फिर है भारत की 15वीं नवरत्न कंपनी ये कौन सी बनी है? तो 15वीं नवरत्न कंपनी ये बन गई है इरकॉन। तो ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो देखिए, नीति आयोग तो BVR Subrahmanyam, iron swords ये हमास ने इसराइल के खिलाफ जो ऑपरेशन शुरू किया है। नोबेल प्राइज़ इन अर्थशास्त्र क्लाडिया गोल्डिन जो अमेरिका से, देश आपको ज़रूर याद रखना है। सरस्वती सम्मान तो ये शिव शंकरी, पुस्तक का नाम आपको ध्यान रखना है सूर्यवंशम, क्योंकि आपसे ये भी पूछ सकते हैं कि सूर्यवंशम पुस्तक ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है शिव शंकरी जी के द्वारा। 15वीं नवरत्न कंपनी तो ये बनी है इरकॉन। अगला प्रश्न है, केरल विधानसभा ने केरल राज्य का नाम बदलकर नया नाम क्या रखने का प्रस्ताव पारित किया है? तो अभी केरल विधानसभा ने केरल राज्य का नया नाम बदलकर नया नाम रखने का जो प्रस्ताव पारित किया है ये है केरलम। तो ध्यान रखेंगे। उसके बाद है फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है स्पेन ने, और ये आयोजित हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में।
फिर है भारतीय तटरक्षक यानी कि आईसीजी इंडियन कोस्ट गार्ड के नए महानिदेशक, ये है राकेश पॉल। प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 सम्मानित हुए हैं नरेंद्र मोदी। एशियाई ओलंपिक परिषद यानी कि ओसीए के नए अध्यक्ष तो ये है शेख तलाल फहद अल सभा। ठीक है, तो देखिए केरल विधानसभा में केरल राज्य का नाम, ये केरलम की बात हुई है। फीफा महिला विश्व कप स्पेन आयोजित हुई थी ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में। आईसीजी के नए महानिदेशक तो ये है राकेश पॉल। लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 तो ये मिला है नरेंद्र मोदी को। ओसीए के नए अध्यक्ष तो ये है शेख तलाल फहद अल सभा। अगला प्रश्न है, ट्विटर ने अपने आइकॉनिक पक्षी लोगो, आपने देखा होगा ना कि ट्विटर के लोगों में पहले एक चिड़िया सी बनी आती थी, तो उसका भी जो लोगो है वो बदल दिया है किसके साथ, एक्स के साथ। ठीक है, तो अब कुछ एक्स करके आता है ट्विटर का नया लोगो। ठीक है, 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा ब्राज़ील। अभी ये की थी भारत ने, कहाँ पर? न्यू दिल्ली में। और यहीं पे बहुत बड़ी मूर्ति का अनावरण हुआ था जिसका नाम है नटराजन मूर्ति, और इसकी थीम थी क्या? One earth one family one future. ठीक है, और नेक्स्ट टाइम जो ये होस्ट कर रहा है जी ट्वेंटी, तो ये कर रहे हैं कहाँ पर? ब्राज़ील में, लेकिन अब ये हो चुका है जी ट्वेंटी वन क्योंकि इसमें जुड़ गया है अफ्रीकन यूनियन। फिर इस सुपरमार्केट में पतले प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो देखिए पतले प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला दुनिया का पहला देश ये बना है न्यूजीलैंड। फिर है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जो क्वार्टर टू में था, इसमें कौन सा देश शीर्ष पर है? तो ये है सिंगापुर। भारत का स्थान तो ये है अस्सी नंबर पर। दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट जेंक्यू टू ये किस देश ने लॉन्च किया है? तो ये किया है चाइना ने। ठीक है, तो ट्विटर का लोगो ध्यान रखना, ये एक्स से बदल दिया। नेक्स्ट ईयर जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन तो ये होगा ब्राज़ील में। प्लास्टिक बैग पर प्रतिबंध तो ये न्यूजीलैंड में हुआ है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के क्वार्टर टू में भारत की रैंक तो ये है अस्सी, टॉप पे है सिंगापुर। यहाँ पे आप जो है जापान को लेकर कंफ्यूज मत होना, या क्योंकि यहाँ पे क्वार्टर टू की बात हो रही है। और दुनिया का पहला मीथेन से उड़ने वाला रॉकेट तो ये लॉन्च किया है चाइना ने। आईआईटी दिल्ली का पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा अबू धाबी में। आर्थिक और सामाजिक रूप से कमज़ोर परिवारों की मदद करने के लिए मोह घर योजना, ये इंपॉर्टेंट है, ये शुरू की है उड़ीसा ने। तो देखिए एक आपको ध्यान रखना है, मोह घर योजना, इसकी शुरुआत की है उड़ीसा ने। किस चीज़ के लिए? तो कमज़ोर परिवारों की मदद करने के लिए, जो कि आर्थिक और सामाजिक रूप से कमज़ोर है। ठीक है, मद्रास उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश तो ये बने हैं संजय बी गंगापुरवाला। उत्तर प्रदेश की बात, उत्तर भारत की बात करें तो सबसे बड़ा चिड़ियाघर जम्मू चिड़ियाघर ये कहाँ खोला गया है? तो ये खोला गया है जम्मू कश्मीर में।
भारत के पहले कार्बन न्यूट्रल गांव के रूप में किस गांव को विकसित किया है? तो ये है महाराष्ट्र का भिवंडी तालुका। ठीक है, तो आईआईटी दिल्ली ये है अबू धाबी में अपना अंतर्राष्ट्रीय परिसर खोलेगा। मोह घर योजना उड़ीसा में है। मुख्य न्यायाधीश मद्रास की तो संजय कुमार संजय बी गंगापुरवाला है। जम्मू चिड़ियाघर, जम्मू से याद रखेंगे जम्मू कश्मीर। और कार्बन न्यूट्रल गांव तो ये है भिवंडी तालुका में। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि UIDAI जो आपने आधार कार्ड पर देखा होगा, इसके नए CEO ये कौन बने हैं? तो नाम है इनका अमित अग्रवाल। RBI के नए डिप्टी गवर्नर तो यह है स्वामीनाथन जानकी रमन। फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री तो यह है Petteri Orpo. Global gender gap index में भारत का स्थान तो यह 127, सूचकांक में पहले स्थान पर है आइसलैंड और जारी करता तो यह है विश्व आर्थिक मंच जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। ठीक है, तो UIDAI यानी कि आधार कार्ड में आपने अक्सर देखा होगा, इसी के नए CEO बने हैं अमित अग्रवाल। RBI के अभी बात करें डिप्टी गवर्नर तो ये बने हैं स्वामीनाथन जानकी रमन। फिनलैंड के प्रधानमंत्री तो ये है पेटरी ओरपो। और ग्लोबल जेंडर गैप में भारत का स्थान तो यह है 127 और टॉप पर है आइसलैंड। फिर है आपका प्रश्न कि वैश्विक अंतरिक्ष सहयोग के लिए भारत ने अमेरिका के नेतृत्व वाले आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला भारत दुनिया का कौन सा देश बना है? तो ये बना है 27। हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक ये कौन है? तो यह है रोहित जावा। मोहित भारत की पहली समुद्र के नीचे सड़क सुरंग यानी कि अंडर सी टनल ये बनने जा रही है मुंबई में। किस राज्य में स्थित तुंगनाथ मंदिर को राष्ट्रीय स्मारक घोषित किया जाएगा? तो यह उत्तराखंड में। भारत के नए कानून मंत्री तो यह अर्जुन राम मेघवाल। सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान करने वाला भारत का पहला जिला तो ये बना है वायनाड केरल, जिसने अभी सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज प्रदान किया है। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल ड्रोन ये किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो यह है गरुड़ एयरोस्पेस। भारत में सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन तो ये बनेगा पुणे महाराष्ट्र में। वर्ष 2023 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह है टोटल 106। अगर हम बात करें पद्म विभूषण की तो ये है छः, पद्म भूषण तो ये नौ है और पद्मश्री तो ये है इक्यानवे। दुनिया के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर का निर्माण और व्यवसायीकरण ये कौन सा देश करेगा? तो ये करेगा कनाडा। सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने सहर्ष योजना को शुरू किया है? तो यह है त्रिपुरा। ऑनलाइन गेमिंग्स के लिए भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा शिलोंग मेघालय में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य के राजभवन में संविधान पार्क का उद्घाटन किया है? इम्पॉर्टेंट है, तो संविधान पार्क ये बनेगा राजस्थान के जयपुर में। विश्व हिंदी दिवस 2023 ये कब मनाया गया है? 10 जनवरी को, और थीम थी Hindi traditional knowledge to artificial intelligence.
फिर है नासा की पहली महिला विज्ञान प्रमुख कौन बनी है? तो नासा जो कि अमेरिकन एक कम, स्पेस कंपनी है, एजेंसी है सॉरी, तो इसकी पहली महिला विज्ञान प्रमुख ये बनी है निकोला फॉक्स। फुटबॉल टूर्नामेंट जिसका नाम है संतोष ट्रॉफी, ये खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है कर्नाटक ने। किस आयोजन स्थल का हुआ था? सऊदी अरबिया में। लगातार दूसरी बार त्रिपुरा के मुख्यमंत्री तो ये बने हैं मानिक शाह। ऑस्कर पुरस्कार 2023 में बेस्ट एक्टर का पुरस्कार ये जीता है ब्रेंडन फ्रेजर ने और एक्ट्रेस है मिशेल यो। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार भारत आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में किस स्थान पर है? तो यह तेरहवें स्थान पर, पहले स्थान पर है अफगानिस्तान। उसके बाद है वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह आलिया मीर, जिन्हें सम्मानित किया गया है वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से। दुनिया का पहला थ्री मुद्रित रॉकेट टेरेन वन किस एरोस्पेस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो यह रिलेटिविटी स्पेस ने। निम्न और मध्यम वर्ग की गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना योजना ये किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो ये की है मध्य प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती से बदलकर नई राजधानी ये कहाँ स्थापित होगी? तो ये होगी विशाखापत्तनम। मलेशिया के नए राजा तो ये बने हैं सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना ये शुरू की है? तो ये शुरू की है नई दिल्ली में। उसके बाद है चौथे पैरा एशियाई खेल 2022 जो कि आयोजित हुए हैं 2023 में। इस पदक तालिका में भारत ये किस स्थान पर है? तो यह है पाँचवें स्थान पर और इसमें टोटल उनतीस गोल्ड, इकतीस सिल्वर और इक्यावन ब्रॉन्ज मेडल जीतकर पाँचवें स्थान पर है और टोटल 111 मेडल्स यहाँ पर जीते गए हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार तो ये मिलेगा कैटलिन कारी को जो हंगरी से हैं और ड्रू वीसमैन जो कि अमेरिका से हैं। ई कैबिनेट प्रणाली शुरू करने वाला भारत का चौथा राज्य तो यह है त्रिपुरा। वही बात करें हम पीडीएफ की तो देखिए करंट अफेयर की पीडीएफ है जनवरी से सितंबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन हमने रखे हैं तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही में Polity जहाँ पर पाँच हज़ार से ज़्यादा प्रश्नों को हमने डिस्कस किया है, ये भी आप चेक कर सकते हैं। दोनों ही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। या डायरेक्टली आप हमारी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. फिर एस बी I के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है महेंद्र सिंह धोनी। वहीं बात करें वैश्विक भूख सूचकांक में भारत का स्थान तो यह है 111। सूचकांक तीन देश तो यह है बेलारूस, बोस्निया और हर्जेगोविना और चिली। जारी करता तो यह कर्सन वाइल्ड वर्ल्ड वाइड और साथ ही में वर्ल्ड हंगर हिल्फे संगठन।
फिर है लॉरियस के नए ब्रांड एम्बेसडर, तो ये बने हैं नीरज चोपड़ा। उसके बाद है चौथे एशिया पैरा खेल ये कहाँ हो रहे हैं? तो ये हुए हैं हांगझाऊ चाइना में। शुभंकर है फी फी। आदर्श वाक्य तो ये हर्ट मीट्स ड्रीम शाइन। ध्वजवाहक तो ये है पारुल परमार और अमित सरोहा। भारतीय निर्वाचन आयोग ने अक्टूबर 2023 में किस अभिनेता को अपना राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त हुए हैं राजकुमार राव। इन्हें ही अभी हाल ही में ईसीआई यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपना जो है राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया है। फिर है पैंसठवीं रेमन मैग्सेसे पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये हुए हैं यूजेनिया लेमोस, आर रवि कन्नन जो भारत से इम्पॉर्टेंट है, कोरवी रक्षन बांग्लादेश से और मिरियम कोरोनल फेरर जो कि फिलीपींस से हैं। फिर है मिस दीवा यूनिवर्स 2023 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है श्वेता शारदा ने। भामा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि बार्क के जो है फोर्टीनवें निदेशक ये हैं विवेक भसीन। विश्व शांति पुरस्कार ये जीता है नरगिस मोहम्मद हसन जई ने। फिर है भारतीय फिल्म टेलीविज़न संस्थान यानी कि एफ टी आई आई के नए अध्यक्ष ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं आर माधवन। प्रोजेक्ट भीष्म के तहत जो है विश्व का पहला आपदा अस्पताल आरोग्य मैत्री ये किस देश ने बनाया है? तो ये बनाया है भारत ने प्रोजेक्ट भीष्म को। भारत की पहली गोरिल्ला ग्लास विनिर्माण सुविधा ये स्थापित हो रही है भारत के राज्य तेलंगाना में। किस राज्य किस भारतीय कंपनी ने विश्व के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम इंद्रजाल का अनावरण किया है? तो ये हुआ है ग्रीन रोबोटिक्स हैदराबाद में। इसके बाद है National Association of Software and Services Company यानी कि नास्कॉम के नए अध्यक्ष, तो ये बने हैं राजेश नाम्बियार। फिर है फोर्टी थर्ड आसियान शिखर सम्मेलन ये कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है जकार्ता में जो कि इंडोनेशिया में है। भारत के पहले सौर ऊर्जा शहर का उद्घाटन तो ये हुआ है सांची मध्य प्रदेश में। प्रोजेक्ट नमन इसकी शुरुआत ये की है भारतीय सेना ने। भारत मंडपम जो कि नई दिल्ली में है जहाँ पर जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन हुआ था, उसमें सत्ताईस फुट ऊंची किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? तो ये की गई है नटराजन की और इसका उद्घाटन किया है हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। फिर है किस राज्य ने मुख्यमंत्री कामधेनु पशु बीमा योजना शुरू किया है? ये किया है राजस्थान ने। भारत का पहला यूपीआई एटीएम ये लॉन्च किया है हिताची जो कि जापान की एक कंपनी है। ठीक है, तो ध्यान रखना पहला सौर ऊर्जा शहर ये सांची में फर्स्ट सोलर सिटी ये पूरे भारत की है, लेकिन यूपी की बात करें तो ये अयोध्या है।
प्रोजेक्ट नमन भारतीय सेना है। नटराजन मूर्ति 27 फुट ऊंची है नई दिल्ली के भारत मंडपम में। कामधेनु पशु बीमा योजना राजस्थान ने शुरू की है और यूपीआई एटीएम ये हिताची जापान के द्वारा लॉन्च किया गया है। दुनिया का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई अड्डा ये कहाँ बनेगा? तो ये बनेगा न्योमा बेल्ट लद्दाख में। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में सबसे स्वच्छ हवा के लिए किस शहर ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये किया है इंदौर ने। सबसे स्वच्छ सिटी भी यही है इंदौर, जो कि मध्य प्रदेश में है। पीएम नरेंद्र मोदी ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में किस गठबंधन का शुभारंभ किया है? तो ये है वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन। नासा ने परसिवरेंस रोवर में लगे किस डिवाइस की मदद से मंगल ग्रह पर मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड से सफलतापूर्वक ऑक्सीजन का निर्माण किया है? तो यह है मॉक्सी। मॉक्सी बोले तो Mars oxygen in situ resource utilisation experiment. फिर है भारत के हर गांव और कस्बे को व्यापक स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 2023 में किस अभियान को शुरू किया है? तो इस अभियान का नाम है आयुष्मान भव अभियान। तो यहाँ से आपसे पूछ सकते हैं कि ये किसने शुरू किया है, ध्यान रखना द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा, और नाम है इसका आयुष्मान भव अभियान। फिर है पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन ये कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है हुआ है जोहान्सबर्ग में और भारत की अध्यक्षता इसमें की है हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। फिर है दक्षिण एशिया का पहला प्रजाति अस्तित्व केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये होगा भारत में। भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकेडमी ये स्थापित हो गई मध्य प्रदेश में। Formula one race Belgium Grand Prix 2023 का खिताब किसने जीता? ये है मैक्स वेस्टप्पन, जो कि रेड बुल के खिलाड़ी है नीदरलैंड से। किस राज्य के मनकुराड आम को भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया गया? तो ये है गोवा में। नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज यानी कि एनएएल ने झीलों से खरपतवार हटाने के लिए जल दोस्त नामक एयरबोट को कहाँ लॉन्च किया है? तो ये किया है बेंगलोर में। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड यानी कि सीबीआईसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? नाम है इनका संजय कुमार अग्रवाल। वसीपु इयक्कम योजना ये किस राज्य में शुरू की है? तो ये की है तमिलनाडु में। ठीक है, अब देखिए अगर मैं यहाँ पे मैक्स वेस्टम्प वेस्टम्पन की कंट्री और साथ ही में इनकी बता रही हूँ ना कि ये किस गाड़ी को चलाते हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, मालाबार बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? तो ये की है ऑस्ट्रेलिया ने। शामिल देश थे इसमें भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। बच्चों को ई लर्निंग वाहन के माध्यम से नवीनतम ज्ञान प्रदान करने के लिए कंटिन्यूड लर्निंग एक्सेस प्रोजेक्ट यानी कि क्लैप किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये किया है उत्तराखंड ने। अब देखिए आप एग्जाम में देख रहे हैं आजकल क्या है कि आपको कोई भी स्कीम का नाम देंगे और फिर आपसे किसी भी एक लेटर का वहाँ पे मतलब पूछ लेते हैं, तो आपको ध्यान रख के जाना है कि क्लैप का मतलब है कंटिन्यूड लर्निंग एक्सेस प्रोजेक्ट। केंद्र सरकार ने अवैध खनन को रोकने के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो ये है खनन प्रहरी। द्विवार्षिक समुद्री अभ्यास ओशन डेक्स 2023 ये किस देश की नौसेना के बीच में आयोजित हुआ है? तो देखिए ये हुआ है ऑस्ट्रेलिया इंडिया के बीच में एक्सरसाइज। देखिए नाम से यहाँ पे निकल जाता है, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में एक्सरसाइज हुई है, कौन सी? ओशन डेक्स। आयोजन स्थल तो ये था सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। फिर है भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास जंजीबार परिसर की पहली महिला निदेशक ये कौन है? तो यह प्रीति अगलायम। मिशन शक्ति स्कूटर योजना ये शुरू किया है उड़ीसा ने। विश्व पर्यावरण दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के समुद्री तट पर मैंग्रोव वृक्षारोपण की सुविधा प्रदान करने के लिए किस योजना को शुरू किया है? तो नाम है इसका मिस्टी योजना। मिस्टी की full form mangrove initiative for shoreline habitats and tangible income. Jagananna Amma Vodi योजना किस राज्य ने शुरू की है? आंध्र प्रदेश ने। फिर है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि सेल के नए अध्यक्ष, तो यह अमरेंदु प्रकाश। अगला प्रश्न है किस देश की ने दुनिया की सबसे शक्तिशाली हाइपरसोनिक पवन सुरंग जी जो है जी एफ ट्वेंटी टू का अनावरण किया है? तो ये किया है चाइना में। फिर है 2023 में किस भारतीय वृत्तचित्र फिल्म ने हेल्थ फॉर ऑल श्रेणी में डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार जीता है? तो ये है when climate changes turn violent. The art of plunder नामक पुस्तक के लेखक तो ये आलेख्य तलपात्रा। नौवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस तो ये मनाया गया 21 जून को और थीम आपको ध्यान रखनी है योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम। अगला है प्रश्न आपके लिए, जगन्नाथपुरी रथ यात्रा महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो ये मनाया गया है ओडिशा में। वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक में कौन सा देश टॉप पर है? तो यह है डेनमार्क। जारी करता तो यह इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। फिर है 2023 में जेल में बंद ईरान की किन महिला पत्रकारों ने संयुक्त राष्ट्र प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार जीता है? तो यह अहला मोहम्मदी, लौफर हमीदी और नरगिस मोहम्मदी। नरगिस मोहम्मदी से आपको कुछ याद आए कि इस साल का जो पीस अवार्ड है ये भी किसे मिला है? नरगिस मोहम्मदी को ही मिला है। किस राज्य सरकार ने ताड़ी निकालने वालों के लिए गीता कर्मिकुला बीमा योजना शुरू की है? तो ये है तेलंगाना।
फिर है आपका प्रश्न, 2023 में पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है बर्लिन, जर्मनी में। Laureus sports women of the year ये पुरस्कार जीता है सैली अन फ्रेजर प्रिस, जो कि जमाइका से है। भारत ने किस देश में सितवे बंदरगाह का संचालन शुरू किया? तो ये है म्यांमार। कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री तो ये बने हैं सिद्धारमैया। संयुक्त राष्ट्र प्रवासन एजेंसी की पहली महिला महानिदेशक ये बनी है एमी पोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्राधिकरण स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी कि एनएचए के नए निदेशक कौन बने हैं? तो सही आंसर है प्रवीण शर्मा। सरकारी स्कूलों में शिक्षा और छात्र को छात्रों के समग्र <clears throat> विकास को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने स्कूल ऑफ एमिनेंस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया है? तो ये किया है पंजाब ने। फिर है दुनिया की सबसे लंबी कैलीग्राफिक म्यूरल का निर्माण ये किस देश में किया गया है? तो ये है सऊदी अरब। भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की कमान संभालने वाली पहली भारतीय महिला अधिकारी तो ये है सालिजा धामी। फिर है सी चेंजेस क्लाइमेट के लिए किसे भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? नाम है इनका Shreya Ghodawat. Press trust of India के नए निदेशक मंड, के निदेशक मंडल के अध्यक्ष तो यह है K N Shanta Kumar. Nation calling नामक पुस्तक को किसने लिखा? तो इनका नाम है सोनल गोयल। रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य सरकार ने I star talent connect portal launch किया है? तो यह है राजस्थान। हॉर्नबिल महोत्सव तो ये नागालैंड। ओडीआई वर्ल्ड कप इतिहास में सबसे तेज 19 पारियों में 1000 रन पूरे करने वाले बल्लेबाज तो यह है डेविड वार्नर ऑस्ट्रेलिया से। यहाँ पर आपके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है पीटीआई के अध्यक्ष तो यह के एन शांता कुमार और सी चेंजेस क्लाइमेट तो यह श्रेया घोड़ावत। फिर एक केंद्रीय बजट 2023-24 की नई कर व्यवस्था के तहत तीन से छः लाख प्रति वर्ष आय पर कितना टैक्स प्रतिशत टैक्स लगेगा? तो यह है पाँच प्रतिशत। असम के नए राज्यपाल कौन है? तो यह गुलाब चंद कटारिया। हिंद महासागर रिम एसोसिएशन मंत्रिपरिषद की बैठक की मेजबानी ये की है श्रीलंका ने। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी ने भारत में ओलंपिक खेलों को बढ़ावा देने के लिए किस संस्था के साथ समझौता किया है? तो यह है रिलायंस फाउंडेशन। अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, लेकिन उससे पहले ये करंट अफेयर मैं आपको बता चुकी हूँ, परचेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने राज्य में तीन नए जिले मालपुरा, सुजानगढ़, कुचामन सिटी की स्थापना की घोषणा की है। इसी के साथ राजस्थान में कुल जिले ये हो जाएंगे तिरपन। केंद्र सरकार ने युवाओं में नेतृत्व क्षमता विकसित करने के लिए किस प्लेटफॉर्म को स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो यह है मेरा युवा भारत यानी कि माई भारत माई यूथ।
भारत के बाहर डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा जिसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह है मैरीलैंड, अमेरिका। विश्व बैडमिंटन रैंकिंग 2023 में पहली रैंक हासिल करने वाली भारतीय युगल जोड़ी कौन सी बनी है? तो यह चिराग शेट्टी और Satwik Sairaj Rankireddy. Global remote work index में 108 देशों की सूची में भारत का स्थान तो यह है चौंसठ। शीर्ष तीन देश हैं डेनमार्क, नीदरलैंड और जर्मनी। जारी करता तो यह है नॉर्ड लेयर। वैश्विक पेंशन सूचकांक में भारत का स्थान तो यह है पैंतालीस। शीर्ष तीन देश तो यह है नीदरलैंड, आइसलैंड और डेनमार्क। सबसे नीचे है अर्जेंटीना। जारी करता तो यह मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट। भारत की पहली रैपिड एक्स ट्रेन का नाम बदलकर नया नाम यह है Namo Bharat. ICC player of the month सितंबर में तो ये है शुभमन गिल भारत से और चमारी अथापथु जो कि श्रीलंका से हैं। भारत में एरोस्पेस टैलेंट बेस को बढ़ावा देने के लिए आईआईटी कानपुर ने किस कंपनी के साथ समझौता किया? तो ये एयरबस। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री ली केकियांग का निधन हुआ है? चाइना के हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 में भारत ये किस स्थान पर है? तो यह चालीसवें स्थान पर। सूचकांक में शीर्ष तीन देश तो यह स्विट्जरलैंड, स्वीडन, संयुक्त राज्य अमेरिका। जारी करता तो यह विश्व बौद्धिक संपदा संगठन। भारतीय वायुसेना में पहला अत्याधुनिक डॉर्नियर यानी कि डी ओ टू टू एट विमान ये शामिल किया गया। इस विमान का निर्माण किस कंपनी ने किया? तो ये हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। किस टेक्नोलॉजी कंपनी ने भारत में भूकंप चेतावनी प्रणाली शुरू की है? तो यह है गूगल। कैमूर वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य का दूसरा बाघ रिजर्व के रूप में मंजूरी है? तो यह है बिहार में। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम के रूप में नामांकित होने वाले एशिया के पहले पुरुष खिलाड़ी तो यह लिएंडर पेस। सितंबर 2023 में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी कि A B P M J के पाँच साल पूरे हो गए हैं। ये योजना कब शुरू हुई? तेईस सितंबर 2018 में। फिर है आपका प्रश्न अगला कि उत्तर प्रदेश में महिला बीट अधिकारियों को किस नाम से जाना जाएगा? तो ये है शक्ति दीदियाँ। Tales from the home of wages and wingles नामक पुस्तक को किसने लिखा? तो नाम है विजय राघवन। एशियाई खेल 2023 में महिलाओं की 25 मीटर पिस्टल टीम इवेंट में मनु भाकर, ईशा सिंह और रिदम सांगवान की टीम ने कौन सा पदक जीता? तो ये है गोल्ड। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला क्रिकेटर कौन है? तो ये डैनियल मैकगेही, कनाडा। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगला प्रश्न है, सिंगापुर में भारतीय मूल के नए राष्ट्रपति तो यह थर्मन शनमुगरत्नम। किस देश ने दो साल के पायलट प्रोग्राम के हिस्से के रूप में पहली बार इस्लामिक बैंकिंग शुरू करने की घोषणा की है? तो यह है रशिया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मेरी माटी मेरा देश के तहत अमृत कलश यात्रा की शुरुआत ये कहाँ से की है? तो ये की है नई दिल्ली में। केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव की संभावना तलाशने के लिए किसकी अध्यक्षता में समिति का गठन किया है? तो यह है रामनाथ कोविंद, जो कि पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं।
फिर है भारत के पहले स्वदेशी रडार इमेजिंग सैटेलाइट रीसेट वन की परियोजना निदेशक और इसरो की वैज्ञानिक एन वालारमथी का निधन हो गया है। वो किस राज्य से थी? तमिलनाडु से। भारत में कानूनी सेवाओं को लोकतांत्रिक बनाने के लिए टेली लॉ 2.0 का किसने लॉन्च किया है? तो यह अर्जुन राम मेघवाल जो कि कानून मंत्री हैं। 850 गोल करने वाले दुनिया के पहले फुटबॉल खिलाड़ी तो यह है क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल से हैं। अयोध्या के दर्शनीय स्थलों की यात्रा करवाने के लिए जटायु क्रूज सेवा ये किस नदी पर शुरू हुई है? तो यह सरयू नदी पर। पहला यूएस आसियान केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो यह Washington, America. The vaccine war New York के टाइम स्क्वायर का गाना ये लॉन्च करने वाली पहली भारतीय फिल्म बन गई है। इस फिल्म के निर्माता तो यह है विवेक अग्निहोत्री। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने न्यायिक सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो यह है सिंगापुर। चवालीसवीं विश्व आर्म रेसलिंग और पच्चीसवीं पैरा आर्म रेसलिंग चैंपियन 2023 में भारतीय दल ने किस पदक जीते हैं? कितने पदक जीते हैं? तो यह ग्यारह पदक, जिसमें तीन गोल्ड, छः सिल्वर और दो ब्रॉन्ज है। आयोजन स्थल तो यह अल्माटी, कजाकिस्तान। अगला है प्रश्न आपके लिए, 2023 में टेनिस के सभी चार ग्रैंड स्लैम फाइनल मैच खेलने वाले खिलाड़ी तो यह नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया से हैं। किस देश ने अपनी पहली परिचालन सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी नंबर 841 लॉन्च की है? तो ये उत्तर कोरिया। वंगस वैली फेस्टिवल ये मनाया गया है जम्मू कश्मीर में। उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम ये रखा गया है शहीद captain Tushar Mahajan railway station. Ustad Ali Zaki Haider का निधन हो गया, वो किस घराने से हैं? तो ये है जयपुर बिनकर घराने से। किस नगर निगम ने वेस्ट टू वेल्थ योजना की शुरुआत की है? तो ये पटना बिहार ने। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान ने सारागढ़ी की ऐतिहासिक लड़ाई में अपने जीवन का बलिदान करने वाले बहादुर सिख योद्धाओं के लिए सारागढ़ी स्मारक की आधारशिला रखी है फिरोजपुर फिरोजपुर पंजाब में। फिर है समुद्री तूफान डैनियल ने किस देश को प्रभावित किया है? तो यह है लीबिया। मास्टर कार्ड इंडिया के नए अध्यक्ष इंपॉर्टेंट है रजनीश कुमार। लोक अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस 2023 का आयोजन कब हुआ? 15 सितंबर और थीम थी एम्पावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन. चार दिसंबर को नौसेना दिवस 2023 किस किले पर मनाया जाएगा? तो यह सिंधु दुर्ग अरब सागर में। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र यानी कि इनकॉइसिस ने नाविकों और मछुआरों के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? समुद्र ऐप। केंद्रीय जल आयोग ने भारत में वास्तविक समय में बाढ़ की भविष्यवाणी के लिए किस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो यह फ्लड वॉच ऐप। भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने अदालत परिसर में प्रवेश हेतु ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक्स पास बनाने के लिए किस ऑनलाइन पोर्टल को लॉन्च किया है? नाम है इसका सुस्वागतम पोर्टल और यह भी हाल ही में पूछा गया था पीईटी एग्जाम में।
प्रवासी श्रमिक, श्रमिकों के पंजीकरण प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए किस राज्य ने अदिति पोर्टल को लॉन्च किया है? तो ये है केरल। इसके अलावा देखिए, अमेजन वर्षावनों की रक्षा के लिए अमेजन सहयोग संधि संगठन शिखर सम्मेलन ये आयोजित हुआ है बेलेम ब्राज़ील में। फुटबॉल को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य ने प्रसिद्ध जर्मन पेशेवर फुटबॉल लीग बुंडेसलीगा के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यह महाराष्ट्र। महिला कर्मचारियों द्वारा प्रबंधित किए जाने वाला भुसावल डिवीज़न का पहला पिंक स्टेशन ये कौन सा बना है? तो यह न्यू अमरावती रेलवे स्टेशन। भारत के पहले यात्री कार्गो पैसेंजर कोच को किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है? तो यह रेलवे कोच फैक्ट्री कपूरथला में। फिर है 2023 में किस भारतीय रेलवे स्टेशन को यूनेस्को का एशिया प्रशांत सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला है? तो ये है भायखला रेलवे स्टेशन जो कि मुंबई में है। जापान और दक्षिण कोरिया में भीषण तबाही मचाने वाले चक्रवाती तूफान खानून का नाम ये किस देश ने रखा है? तो यह है थाईलैंड। इसरो ने P S L V C fifty six rocket से किस देश के साथ पृथ्वी परीक्षण उपग्रह डी एस सार और छः अन्य उपग्रहों को उपग्रहों को जो है सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो यह सिंगापुर। कहाँ से लॉन्च किया है? तो ये सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से। Tennis tournament B N P Paribas Warsaw open महिला एकल का खिताब ईगा स्वेटक पोलैंड से है और महिला युगल में हीदर वॉटसन और यानिना विममेयर जो कि बेल्जियम से है। अगला प्रश्न है ताइवानी कंपनी को लेकर कि फॉक्सकॉन टेक्नोलॉजी ने भारत में मोबाइल पोर्ट्स का प्लांट लगाने के लिए किस राज्य सरकार के साथ 1600 करोड़ के सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है तमिलनाडु। फिर एक cricket tournament US T twenty league का पहला संस्करण ये जीता है मुंबई इंडियंस न्यूयॉर्क ने। हाउ प्राइम मिनिस्टर डिसाइड्स नामक पुस्तक को किसने लिखा? तो यह है नीरजा चौधरी। भारतीय वायुसेना को किस देश में air launched spikes non line of sights anti tank guided missile मिली है? तो यह इसराइल को। फिर है विश्व आदिवासी दिवस जो है यानी कि वर्ल्ड ट्राइबल डे, ये कब मनाया गया है? 9 अगस्त को और थीम है इसकी indigenous youth as agent of change for self determination. Jal Jeevan सर्वेक्षण 2023 के तहत भारत में सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाला जिला तो ये है श्रीनगर। किस देश ने समलैंगिक यानी कि होमोसेक्सुअलिटी शब्द के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई है? तो ये है Iraq. Football tournament UEFA super cup 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? तो ये है मैनचेस्टर सिटी एफसी ने। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने नौवें राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन का उद्घाटन ये कहाँ किया है? ये उदयपुर राजस्थान में। थीम है इसकी strengthening democracy and good governance in digital age. ब्रह्मांड में एक्सरे प्रकाश का अध्ययन करने के लिए एक्स रिज्म अंतरिक्ष मिशन को किस स्पेस एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया जाएगा? तो यह जाक्सा जो कि जापान से है। इसकी फुल फॉर्म है X ray astronomy recovery mission.
फिर है pitch side my life in Indian cricket किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो यह अमृत माथुर। रूस की ऑयल कंपनी रोस रोस नेफ्ट के निदेशक मंडल में शामिल होने वाले पहले भारतीय, तो ये है जीके सतीश। बेहतर दक्षता और कम उत्सर्जन के लिए एलिवेटेड टैक्सी टैक्सी वे प्रणाली लागू करने वाला भारत का पहला हवाई अड्डा, तो इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि दिल्ली में है। जुलाई 2023 में किस देश ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? तो यह फ्रांस। 2023 में पुस्तक कौतुक ऐप के लिए हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार किसने जीता? सूर्यनाथ सिंह ने। 2023 में किस भारतीय कम्युनिस्ट नेता को मदुरै कामराज विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की मानद उपाधि सम्मानित किया जाएगा? तो ये एन संक्रिया। इसके बाद है दो हज़ार तेईस में अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है किसको? तो यह थलिप थलपिल प्रदीप को, थलप्पिल प्रदीप को। विश्व पर्या व्यापार संगठन में फिर से भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त हुए हैं बजेंद्र नवनीत। किस भारतीय अधिवक्ता को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के द्वारा यूक्रेन पर स्थापित स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय जांच आयोग का सदस्य नियुक्त किया गया? तो यह वृंदा ग्रोवर। आठवां वैश्विक फार्मास्यूटिकल गुणवत्ता शिखर सम्मेलन ये किस शहर में आयोजित किया गया? तो यह है मुंबई में और थीम है इसकी patient centricity new paradigm of manufacturing and quality. फिर आपका प्रश्न है, यूएस के द्वारा जारी बेस्ट स्टूडेंट सिटीज सूचकांक के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के रहने योग्य शहरों की सूची में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो यह है लंदन और इसमें जो मुंबई है उसका स्थान है 118। क्रिकेट टूर्नामेंट दलीप ट्रॉफी ये खिताब जीता है साउथ जोन ने। निशानेबाजी पैरा खेल 2023 के P four mix fifty metre pistol S H one वर्ग में भारत के किस पैरा निशानेबाज ने स्वर्ण पदक जीता? तो ये रुद्रांश खंडेलवाल। थाईलैंड में आयोजित 25वीं एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप में शुभंकर क्या है? तो यह है भगवान हनुमान। इसके बाद है पाँच सौ पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार के स्मैश के साथ बैडमिंटन में किस पुरुष खिलाड़ी ने सबसे तेज हिट का गिनीज विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो यह सात्विक साईराज रंकी रेड्डी जो कि भारत से हैं। फिर है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस कृत्रिम मधुरक को संभावित कैंसर प्रभावित घोषित किया है? तो ये एस्पार्टेम। किस देश ने हसोंग 18 नामक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की है? उत्तर कोरिया। यूनाइटेड किंगडम की कार्डिफ यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने किस ग्रह के वायुमंडल में फॉस्फीन गैस की खोज की है? तो यह है शुक्र। इसके बाद शोधकर्ताओं ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के सोलर आर्बिटर अंतरिक्ष यान का उपयोग करके सूर्य की सतह पर गिरने वाली उल्का जैसी रेखाओं की खोज की है? तो ये ई एस ए यूरोप।
किस स्पेस टूरिज्म कंपनी ने अंतरिक्ष में गैलेक्टिक्स वन नामक पहली मानव मिशन कमर्शियल फ्लाइट लॉन्च की है? तो यह वर्जिन गैलेक्टिक्स यूके ने। भारतीय वायुसेना ने द्वितीय युद्ध और एरोस्पेस रणनीति के लिए कैपस्टोन सेमिनार 2023 का आयोजन कहाँ किया है? तो यह है नई दिल्ली। केंद्र सरकार ने ग्रामीण अर्थव्यवस्थाओं को पुनर्जीवित करने के लिए एमएसएमईज उद्यमी उद्यमों को सशक्त बनाने के लिए 2023 में किस योजना को शुरू किया? तो यह क्रेडिट गारंटी योजना। गंडक गंगा नदी जोड़ योजना किस राज्य में शुरू हुई है? तो यह है बिहार में। केंद्र सरकार ने 2023 में किस योजना को लागू करने के लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों और निजी क्षेत्र के बैंकों को अधिकृत किया है? तो यह महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना। किस भारतीय संस्थान के शोधकर्ताओं ने हिंद महासागर में गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र की एक बड़ी खोज की है? तो यह आई I S E Bangalore. विश्व तंबाकू निषेध दिवस वर्ल्ड नो टबैको डे, इसकी थीम क्या है? We need food not tobacco और मनाया गया है इकतीस मई को, इम्पॉर्टेंट है। हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश तो यह एम एस रामचंद्र राव। किस विश्वविद्यालय ने, ने यूनाइटेड किंगडम में भारतीय कंसल्ट कंसल्ट से मिलकर पहला open access Hindi course climate solution शुरू किया है? तो यह एडिनबर्ग विश्वविद्यालय स्कॉटलैंड। पुरानी इमारतों के पुनर्विकास के लिए किस राज्य ने क्लस्टर पुनर्विकास कार्यक्रम शुरू किया? तो यह है महाराष्ट्र में। जापान को पछाड़कर दुनिया का सबसे दूसरा सबसे बड़ा स्टील उत्पादक देश तो ये बना है भारत और पहले पर है चाइना। रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध की वजह से दक्षिण यूक्रेन में नोवा खकोवका नामक बांध टूट गया, जिससे इलाके में भीषण बाढ़ आ गई है। ये बांध किस नदी पर है? तो यह निप्रो नदी पर। महामारियों के दौरान टीकों का परीक्षण करने के लिए जून 2023 में कौन सा एशियाई देश केंद्रीकृत प्रयोगशाला नेटवर्क में शामिल हुआ है? तो ये है भारत। संयुक्त सैन्य अभ्यास एकोवेरियन 2023 किस किन दो देशों के बीच में आयोजित हुआ है? तो यह है भारत और मालदीव। आयोजन स्थल तो यह चौबटिया, उत्तराखंड में। किस राज्य के अंकोला के कारी इशाद आम को जीआई टैग मिला है? तो यह है कर्नाटक में। प्रिंटर कंपनी एप्सन इसकी ब्रांड एम्बेसडर तो ये बनी है रश्मिका मंदाना। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, झील, नदियों, बंदरगाहों और अन्य जल निकायों साफ सुथरा बनाने के लिए केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जल मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस online dredging monitoring system launch किया है? ये है सागर समृद्धि। भारतीय नौसेना ने करियर बैलल बैटल ग्रुप के हिस्से के रूप में 35 से अधिक विमानों के साथ ट्विन सीबीजी ऑपरेशन कहाँ आयोजित किया है? अरब सागर में। सिडबी के इलेक्ट्रिक्स वाहन क्षेत्र में शामिल एमएसएमई को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए किस मिशन को शुरू किया है? तो ये है इवॉल्व, फुल फॉर्म है electric vehicle operation and lending for vibrant ecosystem.
किस भारतीय संस्थान के शोधकर्ताओं ने हाइड्रोजन उत्पन्न करने के लिए समुद्री जल को इलेक्ट्रोलाइज करने का एक किफ़ायती तरीका विकसित किया है? तो यह है आईआईटी मद्रास। पैंतीसवें यूरोपियन इसे prize for life time achievement award किस भारतीय लेखिका को सम्मानित किया गया है? तो अरुंधति राय हैं। यूरोपियन संघ और विश्व मौसम संगठन की एक संयुक्त जलवायु परिवर्तन रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे तेज़ी से गर्म होने वाला महाद्वीप तो ये है यूरोप। उसके बाद है वैश्विक स्तर पर ज़ीरो हरित भवन परियोजनाओं के तहत सर्वाधिक लीड नेट नेट ज़ीरो सर्टिफिकेशन प्राप्त करने वाला देशों की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर है? तो यह है भारत। जून 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी दौरे में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन को उपहार में क्या दिया? तो यह विशेष चंदन बॉक्स। किस देश में पहली बार गोंको के नैनई नैनोई नामक शाकाहारी डायनासोर प्रजाति के अवशेष मिले हैं? तो यह है चिली में। रॉयल बैरन गोल्फ क्लब में चेक लेडीज़ ओपन ये जीता है दीक्षा डागर ने। विश्व स्नूकर चैंपियनशिप का खिताब लूका ब्रसेल्स बेल्जियम से। अंडमान एंड निकोबार कमान के सत्रहवें कमांडर इन चीफ तो ये है साजू बालकृष्णन। भारत में स्थित किस देश के उच्चायोग ने कारगिल में जड़ों की ओर लौटो नामक परियोजना के लिए सरकारी मदद की देने की घोषणा की है? तो ये ऑस्ट्रेलिया। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने किस भारतीय मूल की महिला को अपनी घरेलू नीति सलाहकार के रूप में नियुक्त किया है? तो यह नीरा टंडन। दुनिया का पहला रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स कहाँ बनाया जाएगा? रत्नागिरी, महाराष्ट्र में। द एशियाई भारतीय चैंपियनशिप ये हो गई, होगी दक्षिण कोरिया में। वर्ल्ड ट्रांसप्लांट गेम्स 2023 का आयोजन तो ये हुआ है पर्थ, ऑस्ट्रेलिया में। किस भारतीय संस्थान ने आई ड्रोन के माध्यम से भारत में पहली बार रक्त की थैली यानी कि ब्लड बैंक डिलीवरी का सफलतापूर्वक ट्रायल रन पूरा किया है? तो यह आई सी एम आर नई दिल्ली। किस देश को 12 साल के बाद फिर से अरब लीग में शामिल किया जाएगा? तो यह है सीरिया। 2023 में भारत और बांग्लादेश के बीच में नई सीमा हाट का उद्घाटन ये हुआ है भोलागंज, मेघालय में। लोगों को सड़क, सड़कों पर सुरक्षित चलने का अधिकार ये दिया है पंजाब ने, भारत का पहला राज्य है। प्यूमा इंडिया के नए प्रबंध निदेशक ने बने हैं K N K Balagopalan. M I T world peace university ने तेल और गैस उद्योग के लिए एशिया की पहली सबसे रिसर्च लैब कहाँ लॉन्च की है? तो ये है पुणे, महाराष्ट्र में। उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिट फंड कारोबार को पारदर्शी तरीके से चलाने के लिए ई चिट्स ऐप को किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये आंध्र प्रदेश है। एप्पल्स ने आईफोन 15 के विनिर्माण के लिए पहली बार किस भारतीय कंपनी के साथ समझौता किया? तो यह टाटा समूह। मई 2023 में प्रधानमंत्री ने किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान companion of order the of Fiji से सम्मानित किया है? तो ये है फिजी। यूरोपियन संघ के पहले मुख्य भूमि कक्षीय प्रक्षेपण परिसर का उद्घाटन ये हुआ है स्वीडन में। उसके बाद है माघ बिहू और भोगली बिहू महोत्सव ये कहाँ मनाया गया है? तो ये मना है असम में। बिहू से ही आप याद रख सकते हैं Assam. Christopher Martin Jenkins spirit cricket award तो ये किसने जीता है? तो ये जीता है आसफ शेख, जो कि नेपाल से हैं। तो देखिए ये थे आपके ढाई सौ प्रश्न जो कि पूरा मैंने जनवरी से अक्टूबर तक का आपका कवर कराया है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। होपफुली वीडियो आपको पसंद आया होगा और इसी के साथ अब मैं आपसे पूछती हूँ टेस्ट के कुछ प्रश्न जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। पहला है भारतीय तटरक्षक बल के पच्चीसवें महानिदेशक, इसका जो भी आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और दूसरा आपके लिए प्रश्न है कि आतंकी गुट हमास के खिलाफ ऑपरेशन आयरन सोर्ड किस देश ने शुरू किया है। और इसके साथ साथ आप जो भी इन्फॉर्मेशन जानते हैं बिटवीन इसराइल और हमास वगैरह के बारे में, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही है और ये पीडीएफ मैं आपको बता ही चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही है, थैंक यू सो मच।